ओं गण गणपतये नमाहा स्री गुरुदे वदत्त नमस्कार मित्रो प्रोफिट 666 चानेल में आपका स्वागत है कैसे हो आप आशा करती हूँ कि आप जरूर कुशल मंगल होंगे अगर आपका शत्रू या विरोथी आपको बिना वजह से तकलिफ दे रहा है या आपके लिए एक खत्रा बन चुका है या हमेशा आपके खिलाफ किसी ना किसी प्रकार का शड़ेंद्र कर रहा है तब आप इस वीडियो में बताये हुए अत्यनत सरल लेकिन बहुत ही सटिक शत्रू या विरोथी वशिकरन उपाय का प्रयोग करके इस तकलिफ को शिकर खतम कर सकते हो इस उपाय को करने की विधी इतनी सरल और आसान है कि कोई भी व्यक्ति इसे बिना परेशानी से कर सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ जाएगा तो कुरुपया सस्क्राइब करना मत बुलिए और तुरंट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें इस उपाय को किसी भी दिन किया जा सकता है और आगे मैंने नव अक्षर बताए है उन चमतकारी अक्षरों को आपको भोजपत्र या सफेद रंग के कागच पर रक्तचंद की स्याही के पैस से या लाल रंग के स्याही के पैन से लिखना है और फिर उस कागच के सामने आपको धूप या अगरबती और शुद्ध घी का दिया प्रजोरित करना है और कुछ सुगंदित ताजे फूल उस कागच के सामने रखने है और फिर अपने इश्ट देवता को एक छोटी सी प्रार्थना बोलने है कि जिस हेतु के लिए आप इस यंद्र का प्रयोग कर रहे हो उस हेतु में आपको मन चाही सफलता मिले इसके बाद आपको उस कागच के टुकड़े को अपने हजेब में रखना है यह एक अत्यंत असरदार शत्रु वशिकरन मोहिनी उपाय है जिसके बारे में मैंने पहले भी जानकारी दी है और इस मोहिनी प्रयोग के बारे में सन 2013 में प्रकाशित कियो हुए आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है अब मैं आपको यह नौ अक्षर बता रही हूँ गुरुपयाद हैंसे सुनिए अगर आपको अमारा चैनल पसंद आ गया हो तो गुरुपया सस्क्राइब करना मत बुलिए प्रभू सबका कल्याण करेंगे